बिहार में आरजेडी प्रमुक लालो प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेश प्रताब यादव तो डिप्टी सेम सुशील कुमार मूदी पर लाल होकर आ गए लेकिन बेटे और पार्टी के लिए कोई मुसीबत ना खड़ी हो जाए इसके लिए बलालो प्रसाद यादव खुद बेटे की ढ़ाल बनकर सामने आये हैं और उन्होंने सुशील कुमार मूदी को आश्वासन दिया है कि वो निश्चिन्थ होकर अपने बेटे की शादी करें तेश प्रताब यादव कोई हंगामान नहीं करेंगे दरसल महाराष्ट के और अंगाबाद में एक कारिकरम के दोरान तेश प्रताब यादव ने सुशील कुमार मूदी पर हमला करते हुए कहा था कि वो उनके बेटे उतकर्ष मूदी की शादी में घुसकर सुशील मूदी की पोल खोलेंगे और साथ ही तेश प्रताब ने उन्हें मारने पीटने की धमकी भी दी थी जिसके बाद सुशील मूदी ने तेश प्रताब को घेरते हुए उन्हें डिप्रेशन का मरीज बताया था साथ ही उमीद जताई थी कि लालू अपने लाल को जरूर समझाएंगे इस पर अब लालू प्रसाद यादव का बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि मेरा बेटा किसी को मारने पीटने नहीं जाएगा उन्होंने कहा कि हम लोग मारने पीटने की राजनिती नहीं करते इसलिए सुशील मोदी को निश्चिन्त होकर शादी की तैयारी करनी चाहिए आपको बता दें कि तेज प्रताब अपने इस बयान के बाद मीडिया के सवालों से बचते नजर आये थे साथ ही तेजस्वी यादब ने भी अपने भाई के बयान पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी थी लेकिन इस मामले पर ज्यादा बखेडा ना खड़ा हो इसके लिए लालू अपने बेटे का बचाव करते हुए सामने आये और उन्होंने कोई हंगामा ना होने की बात कही है